दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं 8 November Chandra grahan 2022। Chandra grahan कब से कब तक रहेगा, इतने बजे से लग जाएगा Chandra grahan. दोस्तों, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। ज्योतिष शास्त्र में ग्रहण का विशेष महत्व है। ग्रहण को लेकर हिंदू धर्म में कई नियम बताए गए हैं। शास्त्रों के अनुसार इसे एक अशुभ घटना माना जाता है और इस दौरान किसी भी प्रकार की पूजा और शुभ कार्यों मनाही होती है, मतलब माना होती है। इस साल कुल 4 ग्रहण पड़ रहे हैं। 2 ग्रहण लग चुके हैं और 2 अभी बाकी है। जैसे कि आज आप देख रहे हैं कि सूर्य ग्रहण है, ठीक 15 दिन बाद Chandra grahan लगता है। तो ऐसे में इस बार दीपावली का सूर्य ग्रहण लग रहा है और दीपावली के ठीक 15 दिन बाद यानी देव दीपावली पर Chandra grahan लगेगा। जैसे कि आप जानते हैं सब कि आज सूर्य ग्रहण लगा हुआ है और ठीक आज से 15 दिन बाद Chandra grahan लगने वाला है। Chandra grahan का समय देख लीजिए। साल 2022 का दूसरा और आखिरी Chandra grahan भारत में दिखाई देगा। इसका समय है 8 November दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सात बजकर सत्ताईस मिनट तक है। यानी कि दोपहर में 1 बजे के बाद, यानी कि एक, एक बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सात बजकर सत्ताईस मिनट तक है। इन जगहों पर दिखेगा Chandra grahan. देखिए कहाँ दिख सकता है। वैज्ञानिकों के अनुसार साल का दूसरा और आखिरी Chandra grahan भारत समेत दक्षिणी पूर्वी यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, पैसिफिक, अटलांटिक और हिंद महासागर में देखा जा सकेगा। वैज्ञानिकों के अनुसार Chandra grahan के समय सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक ही क्रम में होते हैं, जिसके कारण Chandra grahan लगता है। Chandra grahan के दौरान ज्योतिष अनुसार कई तरह की सावधानी बरतनी चाहिए। ग्रहण के बाद हिंदू धर्म में दान और स्नान का विशेष महत्व बताया गया है। कहते हैं कि ग्रहण का सूतक काल अशुभ होता है, इसमें कोई भी शुभ कार्य और पूजा आदि नहीं करनी चाहिए। ग्रहण खत्म होने तक सूतक काल रहता है। Chandra grahan के दौरान गर्भवती महिलाएं विशेष रूप से अपना ध्यान रखें। कोशिश करें कि इस दौरान भगवान के नाम का जप करें और किसी भी प्रकार के कोई कार्य न करें। सूतक लगने के बाद पूजा पाठ करने की मनाही होती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको हम बताएं 8 November 2022 Chandra grahan से संबंधित जानकारी। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।